नमस्कार, Kanak Jivan चैनल में आपका स्वागत है। आज हम अजीबो गरीब एक घटना की वीडियो आपके पास भेज रहे हैं। मैं आपको सबसे पहले आपको दिखा दूं, अजीबो गरीब मैं इसको इसलिए कह रहा हूं कि ये जो खेती आप देख रहे हैं ये टमाटर की खेती है। आप देख लीजिए, मैं उपस्थित हूं लहलादपुर प्रखंड के सारण गांव में। ये टमाटर की खेती, मैं टमाटर के पौधे को आपको दिखा रहा हूँ और ये देख लीजिए कितना सुंदर फसल है यहाँ। ये आप देख सकते हैं, ये फसल आपको पूरे खेत में था। अभी आप देखिए, मैं पूरे खेत का दृश्य आपको दिखा रहा हूँ। आप नज़र भर के देखिए, इसके बारे में हमें विशेष जानकारी आपको देनी है। और आज के समय में इस तरह का अपराध क्षम्य नहीं है। इसका कारण भी मैं बताऊंगा आपको। किसान जो एक फसल को अपने बेटे की तरह पालता है और आगे के भविष्य के लिए उसकी सेवा करता है कि फसल निकलेगा तो आगे का काम हम करेंगे। इस तरह से चार काठा में, चार काठा है जी, चार काठा में यहाँ आपको टमाटर की खेती हुई थी।
हाँ हाँ।
लगभग आठ से दस हज़ार रुपया इनका खर्च था इसमें। और ये जब तैयार होता तो कम से कम पचास साठ हज़ार रुपया इनका निकलता इसमें, जिससे ये अपना घर का काम करते, बच्चे को पढ़ाते या बेटी की शादी करते, जो भी है।
खेती किस्त पर बा लीज पर खेत बा।
किसान किसान जो है, और एक सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि यह खेत इन्होंने लीज पर लिया है। एक साल में इनको कुछ पैसे खेत मालिक को देना पड़ता है।
एक हजार रुपये कट्ठा साल।
इस बीच इस खेत को रात में कोई तीन चार आदमी आकर के और इस फसल को नष्ट कर दिया गया है। मैं आपको यहाँ दिखाते चलूँ कि जो व्यक्ति यहाँ आया है, जो चोर यहाँ आया है, चोर मैं उसको कह सकता हूँ चूँकि रात में आया था, तो यहाँ उसका खैनी खाने वाला चिनौटी भी गिरा है। अगर पुलिस इसको देखे, तहकीकात करे, हालांकि इन्होंने अभी एफआईआर नहीं किया है, इसका संज्ञान पुलिस को नहीं दिया है, हो सकता है दे, अभी तो ये काफ़ी भावुक हैं। मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि इस तरह के अपराध किस श्रेणी में आते हैं ये तो पुलिस बताएगा, लेकिन ये जो अपराध हुआ है किसी व्यक्ति को हार्ट अटैक दे देने के लिए हुआ है। मैं जानना चाहूँगा उस व्यक्ति से जिनका यह खेत है और इस खेत में इन्होंने क्या परिश्रम किया है। यह जगह है लहलादपुर प्रखंड का सारण गांव। मुझे सुबह में सूचना मिली तो मैंने सोचा कि इस तरह की घटनाएं अगर हो रही है तो मानव की आदमीयता कितने हद तक गिर चुकी है। आइए हम जानते हैं उनसे जिनका यह खेत है, जिन्होंने लीज पर लिया है और इक्का दुक्का पैसा इकट्ठा करके लोगों से कर्ज लेकर के खेती करते हैं कि अगला फसल निकलेगा तो हम उसको भरपाया करेंगे। इन पर क्या बीत रही है, सबसे पहले आप अपना परिचय दें।
मेरा नाम श्रीकांत प्रसाद।
अच्छा, ये जो, हाँ बोलिए।
मैं मैं लीज पर खेत लिया हूँ।
हम्म,
एक हजार रुपये सालाना किस्त है। एक, एक खेत है रघुनाथ प्रसाद।
माने काठा के हिसाब से एक हज़ार रुपया, तो चार काठा है तो चार हज़ार हुआ।
हाँ काठा हाँ एक हजार रुपये काठा चार हजार रुपया देना है।
हम्म,
हाँ वीरेंद्र प्रसाद का खेत है।
लहलादपुर रघुनाथ प्रसाद का भतीजा है।
हम्म।
और पहले हुए अभी अभी लिए हैं, पहला फ़सल लगाए हैं।
अच्छा, पहला ही फसल है।
हाँ पहला फ़सल है। इसमें हमें इनकम अभी एक पैसा का नहीं हुआ है, आठ दस हज़ार रुपया खर्चा हुआ है अभी। आ, मैं सोकर उठा तो मैं खेत में मैं हाँ हाँ रोज़ हाँ आया तो मैं देखा तो मूर्छित हो गया।
किसान जैसे रोज जाता है अपने खेत में। हम्म।
मूर्छित होने के बाद मैं गया गाँव में दस बारह सबको कहा कि ऐसे ऐसे बात हो गए हमको, तो आ कर के देख रहे हैं। इसके बाद आपके पास मैं फ़ोन किया।
अच्छा, तो आपने इसको पुलिस को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया?
नहीं, अभी पुलिस को नहीं इन्फॉर्मेशन दिए हैं, लेकिन हाँ अब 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 शक शक के बीमारी किस पर कहें?
हम्म। मैंने आप आपको कैसे, मैंने किस पर शक है या
नहीं देख हाँ नहीं देखे हैं तो किसको शक करें?
हाँ, जब देखे नहीं तो किसको बताएँगे?
मान लीजिए आपसे झगड़ा है तो आपको शक करें? नहीं, शक करना हाँ हाँ शक करना बेकार है, लेकिन अब हमें तो हानि हुआ है, अब क्या करेंगे?
नहीं देखे हैं तो किस पर कह सकते हैं? हम्म।
अब रोग आकर क्या करेंगे?
मैंने तो आप क्या चाहते हैं कि प्रशासन इस पर क्या कुछ करे?
अब प्रशासन क्या अब क्या करेगी? अब करेगी तो कुछ करे, सलाह देंगे, शाम तक कुछ अप्लीकेशन लिख कर देंगे।
न देना ही ज़रूरी होता है, उसके बाद उनका काम होगा, वो क्या करेंगे नहीं करेंगे, लेकिन आपका जो काम है
हाँ हाँ शाम तक हाँ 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 शाम तक एक अप्लीकेशन लिख कर दे, दे देंगे।
कितना माने कब आपने खेती लगाया?
ये खेती लगाए हैं जनवरी में।
जनवरी से अभी तक इसका सेवा करते आ रहे हैं।
हाँ अभी तक सेवा करते आ रहे हैं। अब खादर किने थे, खादर किन भी रहे हैं, किन करके और इसमें डाले लमसम लमसम सात आठ हज़ार मतलब दस हज़ार रुपया लग गया है अभी तक।
कितना लागत होगा अभी तक आपका इसमें? अभी तक।
हाँ पानी उनी सारा खर्चा लेकर एक ही कलता लमसम पाँचवा महीने में, पाँचवा महीने में हाँ हाँ अप्रैल मई में।
आई फसल निकलता कब? मार्च अप्रैल में। हाँ, अप्रैल मई में, अप्रैल मई में। तब तक इसमें कुछ ना कुछ लगता ही रहता है।
हाँ कुछ ना हाँ अभी तो लगता ही रहता, जाना उना सारा खर्चा लेकर के कम हाँ लमसम पचास पचपन हज़ार का हो जाता।
अच्छा, ये फसल अगर ठीक ठाक होता तो कितने का होता लगभग? पचास पचपन हज़ार का होता ही होता है, जिसके लिए आप अपना आगे काम करते, खेत का किस्त भरते, फिर आगे का अपना।
हाँ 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 फिर किस्त भरते फिर आगे काम करते।
तो ये आप देख रहे हैं यहाँ खेत बिल्कुल ये उजड़ सा गया है। इक्का दुक्का मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ कि इक्का दुक्का उसको ऐसा लगा है, तो यही इक्का दुक्का फसल आपको दिखाई दे रहा है, बाकी इस खेत में कुछ भी नहीं है। कहने का मतलब ये है कि खेती बिल्कुल बंजर हो गया। अब इस समय ये फसल भी लगाएंगे, एक फसल किसान को लगाने के लिए कम से कम उसको छः महीना आठ महीना इंतज़ार करना पड़ता है, तब जा कर के कुछ ना कुछ उससे अर्निंग हो पाती है, अगर समय माकूल रहा, मौसम माकूल रहा तब। एक किसान जो देश दुनिया के लोगों का पेट भर रहा है और उसके साथ ऐसा होना ये उचित नहीं है। इस प्रकार का मामला बिरले ही कहीं सुनने को मिलता है। इससे मानवता भी शर्मसार होती है। अगर किसी से झगड़ा है, किसी से द्वेष है, तो उसमें पांच आदमी मिलकर बैठकर समझा जा सकता है।
उसमें जुर्माना लगाया जा सकता है, उसको डांट डपट किया जा सकता है, उसको पनिशमेंट दिया जा सकता है, लेकिन फसल के साथ खिलवाड़, किसान अपने फसल को भगवान मानता है और एक फसल उपजता है तो उसकी आर्थिक स्थिति धीरे धीरे सुधरती है और उसके साथ ऐसा अपराध ये क्षम्य नहीं है। मैं ये वीडियो Kanak Jivan चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचा रहा हूं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। और मैं गुजारिश करूंगा कि इस प्रकार की घटना फिर कभी ना हमें सुनने को मिले ना देखने को मिले। ये बड़ा ही दुखद है और बड़ा ही दर्दनाक है। धन्यवाद।